कहने को तो आज कर हजारों गुरु संसार में आ गए किसी जे कहने के कोई गुरु नहीं गुरु शब्धी का अर्थ बहुत बढ़ा है इसको समझ लेना चाहिए आज इसी पर मैं आपसे बात्सित करना चाहती हूं कि गुरु कौन और कौन गुरु नहीं गुरु शब्ध का अर्थ ही यह है कि जो हम से बढ़ा है जो हम से उचाई पे बैठा हुआ है जैसे उचाई पे बैठा हुआ पानी अकस्मा आत्मी से उपराता, वो अपनी सतह को धूंडने के लिए, अपनी सतह पे सब को लाने के लिए हमेशा लाला इकाता, आप पानी को किसी उचाई तरग दीजे, वो चाहेगा कि उसी उचाई पे सब को उचाई, यही गुरू का अर ऐसा जो नहीं, तो गुरू होने हैं, हमसे उचाई वो हर मामले में होना से, एक की मामले में नहीं, इसलिए आज कल जो गलो गली और रत्तो रस्ती हम लोग गुरूओं को मान रहे हैं, उनको याद रखना से यह, कि गुरूओं की हजारों पशाद, जो गुरू परम तत्व की बात करते हैं, वही साक्षाद गुरू है, जो परमात्मा की बात करते हैं, परमात्मा ही के और आपको उठाते हैं, वही गुरू है, जो लोग आपके रुपिया पैसा लेते हैं, वह गुरू है, जो अपनी वानी का रुपिया लेते हैं, वह गुरू कभी भी नहीं हो सकत क्योंकि ये वाणी परमात्मा के आई हूँ बहु मुल्ले चीज है इसकी कोई भी कीमत आप नहीं दे सकते हैं जिस दिन आप इसकी कीमत दे सकें ये परमात्मा की चीज नहीं है आप परमात्मा को बजार में जाके खरीद नहीं सकते हैं याद रखिए, आज हम लोग इस तरह के हजारों लोगों के सामने ख़ले हों, जो परमात्मा के नाम पर पैसा कमाई, इससे बढ़के अधमता और नीश्टा संसार में कुछ भी नहीं है। अधमता पैसे अधम के लिए आधमता रखिए में करने ख़ले हैं और आप तो आप कैसे परमात्मा की बात करें, मैंने तो यह त्यागा, मैंने तो वो त्यागा, मैंने तो यह छोए। मैंने उनसे कहा कि वाकर तुम चागना जानते हो, तो तुम ये भी जान लो कि इसमें से जो भी चीज, जो भी चीज तुम सोचो कि मेरे प्रगु के चरणों के धूल के बराबर भी है, उसके कणों के भी बराबर है, तुम उठा के लिए, लेकिन तॉल ना बराबर, इधर उसे कि तुमने छोड़ा ही क्या बेचे, तुमने क्या छोड़ा जिसका जंदा सुवे चाम गुमा करके और काशाय वस्त्र पहन करके और ये सर में बाल मुडा करके और दुनिया बर में चिलाते थी रह रहो, क्या छोड़ा तुमनी यही पत्थर, यह मित्ती? असल में सहज योग इसी लिए घर गर्षी में बैठे हुए साधारन लोगों में ही करते हैं जो अपने जंडे कारते हैं उनमें कभी भी सहज योग नहीं आते हैं जो लोग सहज तर अलभाव से रहते हैं पर्मात्मा के दिये हैं अईश्वरे में उसके आनन्द और सुक से स्वहज से प्रेम पूर्वक रहते हैं ऐसे ही लोग ऐसे ही मद्य सिटी के लोग पर्मात्मा को पाते हैं गुरू का मतलब अब आपको समझना चाहिए कि जो लोग काशाय वस्त्र पहन करके पैसा इकठा करते हैं वो लोग कभी भी गुरू नहीं हो जिनके पास तूटी हुई साइक लेती और आज इंपाला में घूम रहे हैं वो कभी भी गुरू नहीं हो सकते हैं जो आदमी परमात्मा को पाया हुआ है वो चाहे जमीन पे सो जाए और चाहे वो महलों में सो जाए आराम से इसके लिए जनक राजा के पास में नसी केता करके एक बड़ा भारी आर्थ रहा था पहले तो वो शंका थे व्याकुल था उसने अपने गुरू से कहा कि ये एक ग्रहस में है ये राजा है इसके हाँ तुम क्यों जाते हैं इसके आगे तुम क्यों जुकते हैं इसके चरण क्यों छुते हो ये तो एक ग्रहस की आदमी तो उन्होंने उनको कहा कि अच्छा तु लोग भाग, खाना पिना खा रहे हैं, आराम से रह रहे हैं, राजा सब खाना काते हैं, घूंजते हैं, फिरते हैं, बालबच्च्छे हैं यह आदम पो पर सकता परमातमा को जाने तूर ईकल जा रहा हुं ve मुझे ऑना रहते हैं, अबको रहतो बना हो चलो पर streams rich lady, आखे लो रजवाडे में सारी आग लगी ली राजा जनक ने कहा शी लगने दो अभी तो मैं ध्यानने हूँ हस के का जिसरा गवडा है उसके आद लोगों ने कहा इस सब तुम्हारे घरवाले भाग गए आग तुम्हारी तरफ आ रही तो उन्होंने कहा जाने दो अभी तो मैं ध्यानने हूँ उसके बाद उन्होंने कहा के अरे भी यहां तक आगई तुम्हारे जो बाहर आभूशन और वस्ते पढ़ें यह भी चले जाएंगे वहाँ जो रख्चक से वह भी भाग गए तो यह नक्टी गेड जो अंदर ना रहे थे उनके एक-डो जो कप्ड़े बाहर पड़े हूए वह नोन सोचा अगर यह जल जाए तो मेरा क्या हाल होगा तो भागे बाहर तो उन्होंने अपने कप्ड़े पड़े तो भी यह जहां में मत जब यह लोटके आए उसको बड़ा आश्ते तो इसके है उन्हें उन्हें जब तक है रहने दीजे और नहीं है तो जाने यही बात सकते हैं जो गुरू मिठ्षा को मिठ्षा नहीं समझते हैं उनके पास आप क्या दूनने जा रहे हैं हमारे सस्राल में एक किस्था है कि एक बार ऐसा हुआ कि कोई बराती आए और बरातियों ने कहा कि हमारे यह हम दही बड़ात खाएं बरातियों के ज़रा नखरे होते हैं और जाले के दिनों में लोगों ने कहा कि दही इस वखत दही बड़ा बनाना बहुत मुश्किल है तो जाले में दही बड़ा शाम से वखत बनाया नहीं जाए है कबस हम दही बड़ा खाएंगे अब इसी वक्त तो एक बाबा जी वहां रहते थे, उनका पता चला, उन्होंने बाबा जी बुलाया कि भई आप किस तरह से इंतजाम को, तो कभे मैं मंगा तो दूँगा, लेकिन उसके बाद मैं रहने वाला नहीं, तो आठे चीजे मंगा दीजिए, उन्होंने एक छिल्की बंद कर दी, लोगों के समझनी आए कि बाबाजी क्यों भागे, बूसरे दिन सवेरे, वहां मांग लोग होते हैं, एक चुद्र जातीं की, जो आती है और खाना वाना सब बतोर कर ले जाए, वो आए और उन्होंने देखा बरतन वगणों को, कहने अरे हमारे कुल लड़ कौन उठा के ल लोग इन सब चीजों में विश्वास ही नहीं करते हैं, इसे भाना मती कहा जाता था महराष्ट में पहले, ऐसी चीजों में कोई भी विश्वास नहीं करता था, कि उपर से कुछ चीज चली आ गई और उन्होंने दही बड़े खा लिए, अब क्या परमात्मा को कोई और धं पाने का उनको एक धंदा बचा हुआ, जब आप किसी को इसलिए गुरू बनाते हैं कि वो आपको 200 रुपया पकलवा देते हैं, मैं चैति हूं, ऐसे ही दाता लोगगर हैं, तो इस देश का एकना इसनामिक प्रॉब्लम ही सॉल्स कर दीजे, सब को दीजे, घरिया मंगाते ह प्रॉब्लम ही एक भगवान से बनी गड़ी मंगा दें तो मानने बाद, इस जीज़ को सोच लेना चाहिए, कि हम लोग उसी सुप्रीम को पाना चाहिए, उसी प्रम को पाना चाहिए, पर आपकी भी छोग खोज इनी जडवस्तों में हैं, इनी पत्थरों में हैं, इसलिए आप इन लोगों को गूरु माने, भूरुपिया भी जाता है, पैसा भी जाता है, जब आपका सब पैसा निकल जाता है, तब आप मेरे पास आते हैं, कली एक प्री आईचे आपने देखा था, किस तरह से नाच रही थी, खूद रही थी, मैंने का आप कियो आई घई, कहने क्या करें आप तों ऐसे हो गए, मैंने का अच्छा है, लोग पागल तुम्हे बना है, और पागल खाना मैंने खोल रखा, तुम वहां क्या खोजने गई, क्या नाचने खूदने से परमात्मा मिन सकता है, हमारे मानव के जिसने भी काइदे कानून बने हैं, उसमें उन ग्रुनता को और उस दुश्कता को पहचाना ही नहीं कि मनुश्य अंदर से कितने गंदे कामों में फशा हो, कर वो लोग जान जाएं तो नए काइदे बनाने पड़ेंगे, इन लोगों को सब को पकड़ने के लिए, इसा मसी को तो इन्होंने उठा कर सुली के चाहा दिया, तो आसान था, लेकि इन लोगों को तो कोई पकड़ी नहीं पाता है, जो रात दिन आप से रुप्या खसोत करते और आप लोगों का सर्वनाच करने पर लगे हैं, और कल आपके बच्चों को पागल खाने में भेजने के लिए तयार बैठे हुए, कभी आप लोगी घर भी और सोचे कि ये क्या हो, परमात्मा के नाम पर जड़वस्तों को बाटता है, कहां कि भलमांतियर, आप जी क्या कभी सोचते नहीं, कल जुर में तो मैं सोचती हूँ कि मनुष के पास इतनी प्रगल वो बुद्धी इतनी उसके अंदर फूज भुद्धी है, क्या वो सारी अ तरे का मिस्वरिजम है और एंटाइसमेंट है, इसकी वज़े से हम ऐसे पागल जैसे उसके पीछे भाग रहे हैं और अपने अंदर जूटे, बिल्कुल निठ्या ही, इश्वास अंदर में करके कि हम बड़े शांती में बैठे हुएं, अपने से भी गुलावा कर रहे हैं और दूसरों से भी गुलावा करें जब आप रहे हैं तो बहुत दूर जाने की जरूरत में, बहुत पढ़ने की जरूरत में आप समझ सकते हैं कि आप रहे हैं इसमें आपने एक दर अंदर दो शांती हैं मैं देखती हूँ कि इतने लोगों के गुरू है और 30-40-40 साल में heart attack आखर के लोग मर जाए। असंबहों की बात है अगर आप में realization का ज़रा सा भी तक वे एक बार जाग उठा है तो heart attack तो क्या कोई accident भी होना मुस्थी है। ऐसे ऐसे उधारण हमार अंदर है कि चोटा सा लगका अभी परसों बता रहे थे कि ट्रेन से आ रहा था और ट्रेन फूरी उलट गई जिस इद्वे में वो बच्चा था उसमें से एक भी आदमी को शोट दिने और वो पार बच्चा आपके उपर देवता मंडराना चाहिए। अगर दिवय नहीं उतर सकता तो ऐसा realization करें अब हमारे ही लोग आप जानते है किसमे ही पार हुए है, cancer तक की चाहते है, कोई जिशेश बात है, कोई जिशेश हमारे चाहल को बात है, इसलिए है कि इनको इसमें interest नहीं है, किसी को cure कर लोगे, उनको realization में ही interest है, क्योंकि जो आनन्द आपने पाया है, वही आप चाहते ही कि सब पाये, सहज नहीं है, गर आपके पास रुप्या पैसा है, तो आप चाहते ही कि रुप्या पैसा खर्च करें, लोगों को खिला दिलाए, ऐसे ही realize soul भी चाहेगा आप मन में, कि दूसरों की भी जागरूती करें और पार करें, और कर्द फटें, अगर आपके अंदर light आई है, उसके लिए कसम लेने की कोई जरूरत नहीं, कस्तुरी का अगर सुगन दा रहा है, तो उसके लिए कोई आपको कसम लेकर कहने की जरूरत नहीं की यहाँ पर कस्तुरी का सुगन, लेकिन कस्तुरी की खोज है किसी, यह पहले अंदर सोच लीजी, नहीं तो ऐसे चक्रों में घूमने की कोई जरूरत नहीं की एक साइड में तो हमारे यह लोग हैं, जो कि हमारे सब कॉंशन से खेए हैं, हमारे जड़ चेतल से, हमारे पास खेए हैं, मैं ऐसे भी लोगों को जानती है, इस खोज में मैंने बहुत गुरू घंटालों को देखा, और सब कि मैं हटकंडे जानती हैं कि ये क्या क्या दशाकत हैं और किस तरह से जन्म जन्मानतर के लिए आपकी कुडलीनियों का सक्या नास करती हैं मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानती हूं जो आपके तिछले जन्म की बाते बताई उसी से आप अभी रूत हो जाते हैं, इसी मेरे पास आई कह लें, माता जी मैंने उनको अपना सरवस्य देगी है, मैंने का क्यों, क्यों लिया तुम्ने, क्यों ने मेरे से कह रहे थे कि मैं तुम्हारा पती था, अगर ऐसा ही पाती वरत्य है तो जो मर गया पती, इसके लिए तो तुम इसकी मरी जा रहे है और जो तुम्हारा पती आज जीवित है, इसका क्या हाल है? उसके प्रती कोई पाती वरत्य नहीं और ये जो एक पैसा खाऊ वहां बैठा हुआ है, उसको तुमने सारे जेवर दे दिया, क्योंकि इसके तुमसे कहा कि वो तुम्हारा पती है, फिर कोई कह रहे थे कि ये साब हम से कह रहे थे कि हम भगवान के अवतार हैं, हम परमिश्वर हैं। अरे कोई कहने को अपने देश में किसी को क्या लगता। जूट बोलने में तो हम लोग पकते हैं, माहिर हैं। कोई की भी जूट बोल दीजें। इसको साइकॉलोजी में स्पिग्माइच पस्ना लेकिता है। आप पहेंकर साइकॉलोजी को अप्समा सकते हैं कि साइकॉलोजिस ने भी इनका पता लगाया है, नहीं लगाया कि बात नहीं। बढ़े शोर लोगें। खड़े होकर कि जो चाहे तो अंतिशन बखने लग जाते हैं। और लोग उसे विश्वास कने लग जाते हैं। ऐसा बाइबल में भी कहा गया है। यह उसे बहुत से संसार में आएं। कमल के रई। कहने लगे हम भगवान। और भगवान है तो उसकी कोई सक्की भी तो होती है। एक माह से जी मुझे कहन लगे। मैंने उसे कहा कि आप से पास में इसे आउरतों का जमागत क्यों हो भई। आप दर्वादे बन-बन करके यह क्या कर रहे है। कि भगवान के नाम पर यह साम क्याता है। क्यों पर बहुत उन्होंने अक्या चार किया था। मुझे आकर प्राइवेट नी बताती है। मैंने का तुम कोर्ट में जाके बताओ। यह आदमी पकड़ा जाओ। उनका हम कोर्ट में कैसे बताएं। हमारे उपर आखवत आजाएगी। हमारी इज़त है, हमारी फैमिली है। तो मैंने कहा, जब तुम कोर्ट में नहीं बता सकती, तो इसका कैसे पार हूँ। तो वो माशे से जाका जब मैंने कहा कि तुम यह क्या कर रहे हूँ। क्यों ऐसा पाप भूर हूँ। क्या तुम को इसके मिलेगा। पर्मात्मा के नाम, तो उसके कहला का तुम्हें नहीं वालू मैं Shri Krishna हूँ। मैंने का वाब भीगा। शकल तो आपकी भूट ऐसे और आप Shri Krishna बने। आप Shri Krishna कैसे हूँ। मैंने का Shri Krishna को आप किसना जानते हूँ। जिसने पांस साल की उम्र में कालिया का मर्दन चया था उसके सर पे चड़के। वह कहा। मैंने का मैं आपकी दाड़ी ऐसे नोचनू तो अभी उठ नहीं चाते हूँ। मजाकी में मैंने कह दिया, बाद में सुना था किसे नोचनू की दाड़ी आदा घंटा पकरी रही कि वह हिलते रहे वैसे। मैंने कह दिया। ऐसे Shri Krishna पैदा होने लग जाए। दूसरे साब कहने लगे कि मैं औरतों को इसले नगना करता हूँ। उसले ने औरतों को नगना करता हूँ। बताईये कहां की वेवकू की की बाते हैं। विश्विश्ट पांस साल की उमर में बच्चों जैसे उनकी लीला आजी। औरतों के साथ में उनको क्या नगना को पांस साल का बच्चे। उनसे बहुत गहना थे, वो तो सहज योग दीरा कर रहे थे, पांच साल के बच्चे के लिए कौन बड़ा और कौन शोटे, उसको सब यह समझता का, पांच साल के भी में ते उसके भी शोटे थे, तो मैंने उनसे था अगर यही बात शी, तो काहे के लिए द्वारिका में इस पर वो कि Shri Krishna जी शुप हो, कहा तो एक उओली पर जुदू को पकड़ने वाले है वो Shri Krishna, और आज चल हर एक जली में और बजार में मिलते हैं जहां जाएं वहाँ, एक Shri Krishna, एक Shri Krishna, कहा Shri Krishna, कहा Shri Krishna, कुछ आपकी बुद्धी बद गई है या नहीं, जो कभी कुदी इसको परमात्मानी सारी ही बुद्धी के आवरन भी खोल दी है, ऐसे मनुष्य के बुद्धी में धर्म के मामले में इतना पर्दा थी, अपने ही देश में नहीं है, इसकी तो बात ही है कि पर्देश में भी इसकदर अंधसकार, एक वहाँ योगी जी पहुंचे रहे थे, उन्चे किश्याम से मिल गया है, वो हमारे सामने आये, देखते क्या उनका अग्या चेकर और नाभी चेकर, दोनों को गोल गुमा जया, और वो भजन गा रहे हैं उन्हीं, उल्टा गुमाने का मतलब है, आदमी जो पागल होता है, अब आप गरपार हो जाएं तो आप भी जमाने से चलिया, उसके बारे में हमारे यहां कोई जानता नहीं है, अशी बात नहीं, लेकिन उसके और यह जरूर है कि आधुनिक शिक्षण व्यवस्का में उधर धान नहीं है, इसको मराठी में भी कहते हैं कि करनी, यह जो देविया अविया आतनी हैं किसी के बदन में, और हम लोग उनको कूंकू लगां जाते हैं, उनके अंदर भूत आते हैं, हमें समझ में क्यों नहीं आते हैं, यह सब परेत विध्या और स्मशान विध्या है, इसका भी एक बड़ा-भारी सायन्स है, उसको भी मैं तभी चाहे तो बताऊंगी आपको, आज बत्त महराज के इसको भी जान देना से, ये सब महामुर्कता के लक्षन हैं, जो हम ऐसे दूस्तों के हाथों में अपने को बेचे, कमसकम अपनी बुद्धी को सही रखे, फोड़ा सा जटक के सोचे, जब कभी भाशन में आप जाएं, तो आप सोच्छी के आदमी बोल क्या रहा है, और कर क्य रहा है, इसका बोलना और करना, इसमें अंतर वो कभी भी गुरू हो ही नहीं सकता, इसको आप समझते, अब ही हम कहें कि हम ऐसे हैं वैसे हैं, और कल हमलगें संसारिक चीज़ों के पीशे में, तो हमकभी भी वैसे हो नहीं, य Panland, को ये संसार को विर्षी चीज नहीं है, ल झाल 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 झाल